नमस्कार, Hot Topic में आपका स्वागत है। मैं हूं Akhilesh Sharma. हम शुरुआत कर रहे हैं इस वक्त की एक बड़ी खबर से Rahul Gandhi के बारे में। Rahul Gandhi Raebareli और वायनाड दोनों सीटों से चुनाव जीत कर आए थे। इस बार वायनाड सीट वो छोड़ने जा रहे हैं। ये फैसला Congress की बैठक के बाद हुआ है और उनकी जगह वायनाड सीट से उनकी बहन Priyanka Gandhi वाड्रा चुनाव लड़ेंगी। वायनाड सीट से ये प्रियंका की फॉर्मल एंट्री होगी इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में। पहली बार वो लोकसभा का चुनाव लड़ने जा रही है। और Rahul Gandhi Raebareli की सीट से रहेंगे, जो उनकी माताजी सोनिया गांधी की सीट थी। इस बार वो एक लंबे मार्जिन से वहां पर जीते हैं। तो इस तरह से Rahul Gandhi Raebareli में और Priyanka Gandhi वायनाड से चुनाव लड़ेंगे। मनोरंजन भारती हमारे मैनेजिंग एडिटर इस खबर पर चर्चा करने के लिए जुड़ रहे हैं। मनोरंजन, आपने थोड़ी देर पहले भी एक खबर दी थी, लेकिन बड़ी बात यह भी है कि प्रियंका की एंट्री हो रही है।
जी हाँ, निश्चित रूप से, और इस खबर पर मोहर लग गई जो हमारी खबर थी, लेकिन अब आधिकारिक रूप से ये जो घोषणा है, सबसे पहले मल्लिकार्जुन खड़गे साहब जो कि Congress के अध्यक्ष हैं, उन्होंने कहा उन्होंने कहा कि हमने Rahul Gandhi को रिक्वेस्ट किया था कि यदि वो वायनाड की सीट छोड़ते हैं तो कोई गांधी परिवार से वहाँ से चुनाव लड़े, और हमने ये रिक्वेस्ट किया था प्रियंका Priyanka Gandhi को वहाँ से चुनाव लड़ना चाहिए, और आखिरकार Priyanka Gandhi मान गई हैं, Rahul Gandhi मान गए हैं। तो अब जो बात कही जा रही थी कि क्या वायनाड की सीट से कौन लड़ेगा, उस पर से एक तरह से आप कह सकते हैं वो सस्पेंस खत्म हो गया है। Priyanka Gandhi की वापसी होगी, चुनाव के जरिए वापसी होगी, जो बाय इलेक्शन होने हैं छः महीने के अंदर होंगे, क्योंकि जो दो सीट जो है, कोई भी सांसद यदि दो सीट से जीतता है तो उसको एक सीट जो है चुनाव परिणाम आने के चौदह दिन के अंदर छोड़ने होते हैं, और वो जो समय सीमा है वो कल खत्म हो रही थी, इसलिए Rahul Gandhi को आज ही निर्णय लेना था और आज उन्होंने <coughs> निर्णय ले लिया है। उन्होंने वायनाड की सीट छोड़ दी है। इस बारे में उन्होंने जो लोकसभा के सचिवालय है उससे उन्होंने बातचीत करी थी, नियम की जानकारी ली थी, उनको नियम की जानकारी दी गई कि यदि आप चौदह दिन के अंदर सीट नहीं छोड़ते हैं तो दोनों सीट जो है वो वैकेंट मानी जाएगी। इसलिए Rahul Gandhi ने निर्णय लिया। उन्होंने कहा कि रायबरेली से उनका एक इमोशनल कनेक्ट है वहाँ के लोगों से, वो सीट जो है उनकी माताजी की सीट है, उनकी दादी की सीट है, तो इसलिए वहाँ वो सीट वो रिटेन करना चाहते हैं। वायनाड के लोगों का भी उन्होंने धन्यवाद किया, कहा कि वो वैसे हालात में वायनाड के लोगों ने उनका साथ दिया था जब वो एक सीट से चुनाव हार गए थे, इसलिए कि उनका कहना है कि वो अब वो लगातार वायनाड जाते रहेंगे, और यही वजह है कि उन्होंने Priyanka Gandhi को मनाया इसके लिए कि Priyanka Gandhi हाँ करें इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में आने के लिए। और उसके बाद अब ये गांधी परिवार ने तय किया कि Priyanka Gandhi वायनाड से चुनाव लड़ेंगी जब भी बाय इलेक्शन होंगे अब से छः महीने के अंदर, जैसा कि आपको मालूम है कि वहाँ बाय इलेक्शन होगा और वहाँ पर चुनाव होगा। अखिलेश।
एक जो दूसरा पक्ष था खबर का जिस पर हमने चर्चा की थी थोड़ी देर पहले, वो था एलओपी को लेकर। लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष आपने ये रिपोर्ट किया हुआ है कि राहुल गांधी को सारी Congress ने रिक्वेस्ट किया कि वो ये पद संभालें। क्या इस बारे में राहुल गांधी की ओर से कोई फैसला हुआ है? अगर वो नहीं बनते तो फिर कौन नाम हो सकता है?
जहां पर जहां तक विपक्ष के नेता का पद है, निश्चित रूप से Congress चाहती है कि राहुल गांधी जो है इस बार विपक्ष का नेता बने, क्योंकि Congress के अपने जो है वो करीब सौ सांसद हैं और पूरे विपक्ष को मिला दिया जाए तो काफ़ी अच्छा विपक्ष का जो है इस बार जमावड़ा आपको लोकसभा में देखने को मिलेगा। ऐसे में कई नेता खुद खड़गे साहब भी चाहते हैं कि राहुल गांधी जो है वो लीडर ऑफ अपोजिशन का पद लें। आपको मालूम है कि ये पद जो है वो कैबिनेट रैंक का होता है, ढेर सारी कमेटी में आप होते हैं, कई ढेर सारे जो सिलेक्शंस होते हैं सीबीआई डायरेक्टर से लेके बाकी उनमें भी आप सदस्य होते हैं, तो लेकिन वो शायद इसके लिए तैयार नहीं है।
जी मनोरंजन,
गौरव गोगोई से लेके मनीष तिवारी से लेके शशि थरूर, कई नामों की चर्चा चल रही है। देखते हैं राहुल गांधी इसके लिए हामी भरते हैं या नहीं।
शुक्रिया आपका इस तमाम जानकारी के लिए। तो मनोरंजन भारती बड़ी खबर बता रहे हैं कि राहुल गांधी ने वायनाड से इस्तीफा देने का फैसला किया है। उनकी जगह प्रियंका गांधी वाड्रा Congress के उम्मीदवार होंगी वायनाड से लोकसभा उपचुनाव जब भी वो होगा। और चुनाव का मौसम हो या चुनाव के बाद, एक मुद्दा कभी पुराना नहीं होता, वो है ईवीएम का विवाद। वैसे जानकारी के लिए जरूर बता दें कि आपको कि इस बार चुनाव नतीजे के दिन किसी भी दल ने ईवीएम पर कोई सवाल नहीं उठाया था। नतीजे के एक दिन पहले तक ईवीएम पर सवाल उठाए गए थे। यहां तक कहा गया कि हेराफेरी हो रही है। चुनाव आयोग का स्टैंड शुरू से साफ रहा है कि ईवीएम पूरी तरह सुरक्षित है। अब जो नया विवाद है वो ये है कि एक ओटीपी से ईवीएम को अनलॉक करने का दावा किया गया है। हम ये पूरी खबर आपको विस्तार से दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले इस विवाद पर चुनाव आयोग ने क्या कहा है वो आपको बता रहे हैं। चुनाव आयोग ने यह कहा है कि ईवीएम को अनलॉक करने के लिए किसी भी ओटीपी की जरूरत नहीं होती है। ईवीएम किसी बाहरी डिवाइस से जुड़ी नहीं होती है। एक अखबार में छपी खबर को पूरी तरह गलत चुनाव आयोग ने अपनी ओर से बताया है। और अब इस पूरे विवाद से जुड़ी खबर आपको दिखा देते हैं।
अखबार की जो झूठी खबर थी, उस खबर के आधार पर, उस खबर को उठा करके देश भर के नेताओं ने जिस प्रकार से ट्वीट किए और बयान जारी किए, स्टेटमेंट दिए, हमारी पहली मांग यह है कि उन सारे नेताओं को माफी मांगनी चाहिए।
शिवसेना के शिंदे गुट के नेता संजय निरुपम ने एक साथ राहुल गांधी, अखिलेश यादव, तेजस्वी यादव, आदित्य ठाकरे पर हमला बोला।
सबसे पहले देश में
ईवीएम को लेकर एक अखबार में खबर छपने के बाद विपक्ष ने सरकार को आड़े हाथों लिया था।
कल मुंबई के एक अखबार ने इस तरह की खबर छापी कि उत्तर पश्चिम मुंबई लोकसभा क्षेत्र में जिस दिन काउंटिंग हो रही थी लोकसभा चुनाव की, उस काउंटिंग के समय शिवसेना के जो विजयी उम्मीदवार श्री रविंद्र वायकर हैं, उनके कोई रिश्तेदार एक वहां पर मोबाइल लेकर खड़े थे। उस मोबाइल से उन्होंने ईवीएम को अनलॉक किया। उस मोबाइल पे ईवीएम का एक ओटीपी जनरेट हुआ और उसके जरिए एमवीए के उम्मीदवार को हराया गया। ये सरासर गलत इंफॉर्मेशन थी, ये सरासर बकवास है और इस बकवास को पूरे हिंदुस्तान के बड़े-बड़े नेताओं ने, विपक्ष के नेताओं ने जिस तरीके से उठाया और एक फेक नैरेटिव को राष्ट्रीय स्तर पर प्रचारित किया, वो इस बात का सबूत है कि भारत में विपक्ष की राजनीति कितने निचले स्तर पर उतर गई। इस बारे में हमने कल बहुत सारी बातें कही थी। आज हालात ये है कि जिस अखबार ने ये खबर छापी और जिसकी वजह से पूरे देश में ये फेक नैरेटिव सेट किया गया, उस अखबार ने आज माफी मांग ली है या क्लैरिफिकेशन दिया है। उस खबर को उठा करके देश भर के नेताओं ने जिस प्रकार से ट्वीट किए और बयान जारी किए, स्टेटमेंट दिए, हमारी पहली मांग यह है कि उन सारे नेताओं को माफी मांगनी चाहिए।
दरअसल मुंबई की उत्तर पश्चिम सीट ने नतीजों को लेकर राजनीति अब और तेज हो गई है। मोबाइल ओटीपी से ईवीएम खोलने वाली खबर ने ईवीएम पर फिर सवाल खड़े कर दिए थे। चुनाव आयोग ने इस खबर को गलत बताया था और आज अखबार ने माफी भी मांग ली।
ईवीएम के लिए कोई अनलॉकिंग के लिए ओटीपी नहीं आता है। ईवीएम ये एक स्टैंड अलोन डिवाइस है, उसमें कोई वायर्ड और वायरलेस कम्युनिकेशन का कोई प्रोविजन है ही नहीं। सो जो ये, जो न्यूज है वो गलत न्यूज है और किसी भी आधारहीन न्यूज है, without any verification. In fact जो काउंटिंग प्रोसीजर होता है वो रिजल्ट सेक्शन में प्रेस जो बटन होता है, रिजल्ट बटन, वो प्रेस करने के बाद ही डिस्प्ले होता है और वो पोल डे को जब ईवीएम सील होता है तब पोलिंग एजेंट्स भी होते हैं काफी, और काउंटिंग के दिन भी जब रिजल्ट सेक्शन प्रेस होता है काउंटिंग एजेंट्स होते हैं। सो इलेक्शन कमीशन के अपनी एक प्रोसीजर है, सेट सिस्टम ऑफ प्रोसीजर है, प्रोटोकॉल्स है, वो पूरी तरह से फॉलो करके ही ये काउंटिंग हुआ है।
मुंबई उत्तर पश्चिम लोकसभा सीट से महज 48 वोटों से हारे अमोल कीर्तिकर सरकार पर निशाना साध रहे हैं।
आपने क्या बोला है कि वो जो फ़ोन है वो कहीं गुरव का है और उस फ़ोन के अंदर एनकोर का कोड आता है और एनकोर का कोड कभी-कभी लेना चाहिए। हर राउंड के बाद में जब भी आप उसके अंदर कुछ आंकड़े अपलोड करते हैं तो उसके वो टाइम पे आपको वो कोड लेना ज़रूरी है। तो दो बजे के बाद में अगर दो ढाई बजे के बाद में अगर फ़ोन वो सेंटर से बाहर गया तो उसके बाद का कामकाज कैसे चला?
तो कोई तो भी झूठ बोल रहा है। तो ये सब मसला है ना, वो संशयास्पद है। तो लोग जानना चाहते हैं कि क्या हो गया है। किसी की हार और किसी की जीत ये मायने नहीं रखती। यहाँ पे जो भी चीज़ होगी है वो फेयर हो गई है क्या, वही जनता जानना चाहती है। कोई 48 से जीतेगा या कोई 48 से हारेगा, लेकिन वो गलत हो गया है सही हो गया है वो हर जनता को जानने का अधिकार है। इसके लिए तो लोग उसके ऊपर संशय ले रहे हैं।
इस मामले में शिवसेना का उद्धव गुट लगातार गड़बड़ी की बात कर रहा है। उद्धव गुट का कहना है कि वोटों की गिनती के समय सेंटर में हर एक राउंड के बाद वोटों का ऐलान किया जाता है, लेकिन 21वें राउंड के बाद ऐसा नहीं किया गया।
आपल्याला सर्वांनाच माहिती आहे की एक विषय गेले काही दिवस गाजत आहे, खास करून निवडणुकांचे रिझल्ट आल्यानंतर, निकाल आल्यानंतर हा विषय देशभरात गाजत आहे आणि काल परवापासून मला वाटतं जगभरात ह्याची चर्चा होत आहे. ती म्हणजे ई व्ही एम किती सुरक्षित आहेत, वापरायला पाहिजेत, नाही वापरायला पाहिजेत, हे इलॉन मस्क त्याच्यावर स्वतः बोलत आहेत.
इलेक्शन कमीशन यानी कौन? बीजेपी की extended branch. Who is election commission? North west का जो चुनाव नतीजा निकाल सामने आया है तब से ये पूरा एक वादग्रस्त बन गया है, कंफ्यूजिंग हो गया है। जिस तरह से अमोल कीर्तिकर शिवसेना के उम्मीदवार को विजयी घोषित किया, एक बार नहीं दो बार, अमोल कीर्तिकर को दो बार विजयी घोषित किया। फिर रिटर्निंग ऑफिसर वंदना सूर्यवंशी को किसी का फोन आता है और एक इलेक्शन ऑफिसर दिनेश गुरव का फोन लेकर, अंदर फोन लेकर जिसका ऊपर ओटीपी है या अनलॉक कर सकते हैं ईवीएम मशीन या छेड़छाड़ कर सकते हैं ईवीएम मशीन से, वो फोन लेकर शिंदे गुट के उम्मीदवार रविंद्र वायकर का एक रिलेटिव अंदर घूमता है और फोन यूज करता है। सीसीटीवी फुटेज पे दिख रहा है और वंदना सूर्यवंशी ने ऑब्जेक्शन नहीं लिया है। अब उनके ऊपर एफ I R launch किया। अब ये फोन उनको विजय घोषित किया वायकर को, टोटली इलीगल।
इस मामले में एकनाथ शिंदे गुट के सांसद रविंद्र वायकर के रिश्तेदार के खिलाफ केस दर्ज होने के बाद अब उद्धव ठाकरे गुट के नेता विलास पुटनिस के खिलाफ भी केस दर्ज किया गया है।
ईवीएम को लेकर ये पहली बार नहीं है कि उसके हैक होने पर सवाल उठाए जा रहे हैं। टेस्ला के मालिक एलन मस्क के बयान के बाद विपक्ष सरकार पर खूब बरस रही है, मगर सवाल ये है कि विपक्ष द्वारा उठाए गए ईवीएम के हैक पर और मुंबई में मोबाइल से ओटीपी के द्वारा ईवीएम को खोलना कितना संभव है।
मुंबई से सुजाता द्विवेदी, प्रवीण रोहित, राजेंद्र दयालकर के साथ पारस दामा, NDTV India.
और इसी मुद्दे पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे साइंस एडिटर पल्लव बागला साहब। पल्लव जी, स्वागत है आपका NDTV India के स्टूडियो में। आपसे यही समझना चाहेंगे, मेरे घर में कैलकुलेटर है, क्या उसके लिए मुझे ओटीपी का इस्तेमाल करना पड़ेगा अगर मुझे उसमें कुछ कैलकुलेशन में चेंज करना है?
बहुत धन्यवाद।
क्योंकि ईवीएम के बारे में हमें यही बताया गया कि EVM is just like a calculator.
बिल्कुल, ईवीएम स्टैंड अलोन मशीन है, उसमें कोई ओटीपी नहीं लगता, कहीं भी कोई वाईफाई से कनेक्ट नहीं होती, कोई ब्लूटूथ से कनेक्ट नहीं होती। और ये आज नहीं, जब से ईवीएम चालू हुई है 1982 से आज तक 400 करोड़ वोट दिए गए हैं ईवीएम पे भारत में, और आज तक एक भी केस हैकिंग का या टैंपरिंग का प्रूव नहीं हुआ है। मैं ईवीएम को बहुत सालों से देखता आया हूं, बहुत करीब से देखता आया हूं। वो बहुत रोबस्ट मशीन है। भारत के इलेक्शंस के लिए उसको एक स्पेसिफिक तरीके से बनाया गया है और वो हमारे यहाँ बहुत कामयाब है, उसमें कोई डाउट नहीं है। टैंपरिंग नहीं होती, हैकिंग नहीं होती। देखिए, हैकिंग तब होती है जब वो इंटरनेट से कनेक्टेड हो। ये मशीन, जैसे मेरे को बताते हैं एक्सपर्ट्स, अंडर डिजाइंड है ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के लिए। आजकल हैकर जो है वो केवल इंटरनेट से कनेक्ट होके हैक करता है। जब ये इंटरनेट से कनेक्टेड ही नहीं है, 5.6 मिलियन मशीन्स यूज हुई हैं भारतवर्ष में इस इलेक्शन के लिए।
जी।
आपको अगर हैक करना है तो हर इंडिविजुअल मशीन को हैक करने की जरूरत है। और इस बारी के नतीजे बताते हैं कि कहीं पे हैकिंग की कोई गुंजाइश नहीं थी। कोई जीता कोई हारा, जो पक्ष था वो उल्टा हो गया, 400 पार नहीं हुआ। अगर सरकार करना होता तो 400 पार हो जाते, क्या बुराई थी अगर हैक हो सकता होता तो। ये कि सरकारें पलटती हैं, सरकारें बदलती हैं। ईवीएम एक म्यूट स्पेक्टेटर है, बहुत रोबस्टली इंडियन साइंटिस्ट ने उसको डिजाइन किया है और उसमें आज तक मुझे कहीं हैकिंग की कोई गुंजाइश नहीं दिखी।
जी। लेकिन पल्लव जी, एक दलील ये दी जाती है विपक्ष की ओर से कि आखिर जो पोलेट बैलेट पेपर है उसमें वापस जाने में दिक्कत क्या है? आप अगर फिर से एक बार उसी ज़माने में चले जाए जहाँ पर कि बैलेट पेपर छपते थे तो चले जाइए, ठीक है, अगर तीन दिन लगेगा, चार दिन लगेगा वोटों की गिनती कराने में तो लग जाए, कोई दिक्कत नहीं। अगर आपके चुनाव पचहत्तर पचहत्तर दिन तक चलते हैं तो तीन चार दिन गिनती करने में क्या दिक्कत है? क्या इसके कुछ और भी फायदे हैं, जैसा कि आप रिपोर्ट करते आए कि पेड़ बचते हैं, पर्यावरण प्रेमी है, इससे कदम उठता है?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, पर्यावरण में तो बहुत फर्क पड़ता है। ये सबसे इको फ्रेंडली इलेक्शन था। 2 लाख से ज़्यादा पेड़ बचे थे इको फ्रेंडली ईवीएम्स इस्तेमाल करने पे। लेकिन आप खुद जाइए अखिलेश जी, पीछे जाइए चुनाव में, 70-80 के दशक में जाइए, अगले दिन इलेक्शन के बाद हम क्या रिपोर्ट करते थे?
बिहार में 100 लोग मरे, इतने बूथ कैप्चर हुए, इतनी जगह बाहुबलियों ने ये किया।
लूट हो रही है।
ईवीएम आने के बाद सब बंद हो गया।
जी
और ये एक बहुत बड़ी काबिलियत है ईवीएम की। 2004 से 100% पोल्स जो हैं हिंदुस्तान में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स पे हुए। दुनिया के और देशों में ईवीएम लगी और हटी, वहां पे वो इंटरनेट से कनेक्टेड थी। हमारी अलग एक स्टैंड अलोन मशीन है कैलकुलेटर की जैसी, और उसमें कोई हैकिंग की गुंजाइश नहीं है।
जी पल्लव, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस दिलचस्प जानकारी के लिए। तो न केवल उसको हैक करना इम्पॉसिबल है, बल्कि पर्यावरण के लिए भी बहुत बड़ा कदम है ईवीएम का इस्तेमाल। तो ये थे हमारे सहयोगी पल्लव बागला, जो कि ईवीएम के बारे में विस्तार से बता रहे थे। वक्त एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद तुरंत हाजिर आते हैं। बीजेपी ने आने वाले दिनों में चार राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव की तैयारियां शुरू कर दी हैं। बीजेपी ने महाराष्ट्र, झारखंड, हरियाणा और जम्मू कश्मीर के लिए प्रभारी और सह प्रभारी की सूची जारी कर दी है। बीजेपी ने अपनी तैयारियां शुरू करते हुए महाराष्ट्र में भूपेंद्र यादव को चुनाव प्रभारी बनाया है। अश्विनी वैष्णव वहां के सह प्रभारी होंगे। वहीं हरियाणा में केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान प्रभारी होंगे। त्रिपुरा के पूर्व सीएम और सांसद बिप्लब कुमार देव सह प्रभारी होंगे। झारखंड में मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह चौहान को प्रभारी बनाया गया, जबकि असम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा वहां के सह प्रभारी होंगे। जम्मू कश्मीर में केंद्रीय मंत्री जी किशन रेड्डी को बीजेपी ने प्रभारी बनाया है। बीजेपी ने चार राज्यों के विधानसभा चुनावी प्रभारियों का चयन बहुत सोच समझ कर किया है। इसके पीछे ये संदेश देने का प्रयास भी किया गया है। शिवराज सिंह चौहान की बात कीजिए, मध्य प्रदेश के पूर्व सीएम, उनके नेतृत्व में बीजेपी को अभी बड़ी जीत मिली थी, लेकिन उन्हें सीएम नहीं बनाया गया था। लोकसभा चुनाव में अभी वो बड़े मार्जिन से जीत कर आए हैं। अब केंद्र में कृषि जैसा महत्वपूर्ण मंत्रालय उनके जिम्मे सौंपा गया। झारखंड में आदिवासी समाज को साधने की चुनौती शिवराज के सामने रहेगी। जी किशन रेड्डी तेलंगाना से फिर चुनाव जीते हैं, पिछली सरकार में भी मंत्री थे, तेलंगाना बीजेपी के अध्यक्ष भी हैं। दक्षिण भारत में बीजेपी का एक बड़ा चेहरा है और बतौर पर्यटन मंत्री जम्मू कश्मीर के लिए कई अहम फैसले किए थे। कश्मीर घाटी में बीजेपी को मजबूत करने की चुनौती जी किशन रेड्डी के सामने होगी। धर्मेंद्र प्रधान की बात कर लेते हैं। उड़ीसा बीजेपी का बड़ा चेहरा है, कई महत्वपूर्ण राज्यों के चुनाव प्रभारी रह चुके हैं। यूपी, एमपी, बिहार, झारखंड में जीत दिलवाई, फिर शिक्षा मंत्रालय की जिम्मेदारी भी संभाल चुके। एक बार फिर से उनको यही कमान सौंपी गई है। लेकिन हरियाणा में चुनौती बड़ी है, वहां 10 साल से बीजेपी की सरकार है, लिहाजा हैट्रिक बनाने की चुनौती उनके सामने है। भूपेंद्र यादव की बात कर लेते हैं, पहले भी महाराष्ट्र के प्रभारी रहे हैं। 2019 में फडणवीस को सीएम बनवाने में बड़ी भूमिका रही। राजस्थान, गुजरात, बिहार, झारखंड के प्रभारी रह चुके हैं। केंद्र में फिर से पर्यावरण मंत्रालय की जिम्मेदारी सौंपी गई है। लोकसभा में महाराष्ट्र में बीजेपी का प्रदर्शन खराब रहा, इस लिहाज से उनके सामने बड़ी चुनौती है। अश्विनी वैष्णव महाराष्ट्र के सह प्रभारी बनाए गए हैं। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में भी सह प्रभारी थे और बीजेपी की जीत में बड़ी भूमिका थी। पीएम मोदी के विश्वास पात्र माने जाते हैं। इस बार उन्हें केंद्र में तीन बड़े मंत्रालयों की ज़िम्मेदारी फिर से सौंपी गई है। गणित क्या है, ये भी देख लेते हैं। महाराष्ट्र में बीजेपी गठबंधन की सरकार है, उसके साथ 103 विधायक हैं, एनसीपी के 40 और शिवसेना के 38 हैं, जबकि बहुजन विकास अघाड़ी के तीन, प्रहार जनशक्ति पार्टी के दो, राष्ट्रीय समाज पक्ष का एक, जेएसएस का एक, एमएनएस का एक और निर्दलीय चौदह विधायक है। महायुति के पास 203 का आंकड़ा है और वहां पर Congress के सैंतीस, शिवसेना उद्धव के 16, एनसीपी शरद के 12, समाजवादी पार्टी के दो, सीपीएम, पीडब्ल्यूपीआई के एक एक विधायक हैं। तो इस तरह से महाविकास अघाड़ी के पास उनहत्तर का आंकड़ा है। और वहीं हरियाणा का गणित क्या है वो भी देख लेते हैं। यहाँ पर बीजेपी के इकतालीस, Congress के उनतीस, जेजेपी के दस, एचएलपी और आईएनएलडी के एक एक और पांच निर्दलीय हैं। कुल नब्बे सीटें, यहाँ पर तीन सीटें खाली हैं। झारखंड का गणित भी देख लेते हैं। यहाँ पर विधानसभा में जेएमएम के उनतीस, बीजेपी के छब्बीस, Congress के सत्रह, आजसू के तीन, आरजेडी, सीपीआईएमएल, एनसीपी के एक एक और दो निर्दलीय विधायक हैं। कुल अस्सी सीटें यहाँ पर है। तो इस तरह से यहाँ पर आपने जो गणित देखा है, चार महत्वपूर्ण राज्य हैं। यहाँ पर बीजेपी को दो राज्यों में सरकार है, जम्मू कश्मीर में राष्ट्रपति शासन है और साथ ही झारखंड में बीजेपी के सामने चुनौती रहेगी सत्ता में वापसी की। तो इस तरह से ये महत्वपूर्ण जिम्मेदारियां दी गई हैं बीजेपी ने अपने बड़े नेताओं को। और सूत्रों के मुताबिक बीजेपी लोकसभा अध्यक्ष का पद अपने पास ही रखेगी। डिप्टी स्पीकर का पद विपक्ष को देने के बजाय सहयोगी दल को दिया जाएगा, ये सूत्रों के हवाले से जानकारी मिल रही है। स्पीकर पद के लिए एनडीए उम्मीदवार का नाम पीएम मोदी 26 जून को लोकसभा में प्रस्तावित करेंगे। स्पीकर के नाम पर आम राय बनाने के लिए सहयोगी और विपक्षी दलों से बातचीत का जिम्मा रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह को दिया गया है। राजनाथ सिंह के यहाँ कल बैठक में स्पीकर और डिप्टी स्पीकर चुनाव के लिए रणनीति पर चर्चा हुई। डिप्टी स्पीकर पद एनडीए के अन्य घटक दल को दिया जाएगा। विपक्ष ने सरकार को परंपरा की याद दिलाते हुए डिप्टी स्पीकर पद की मांग की है। विपक्ष ने कहा है कि अगर डिप्टी स्पीकर पद उसे नहीं मिलता है तो वो स्पीकर के लिए अपना पद खड़ा कर उम्मीदवार खड़ा कर सकता है। और वहीं प्रोटेम स्पीकर भी का भी चयन होना है, नियुक्ति होनी है, इसके लिए तीन नाम लिए जा रहे हैं। फग्गन सिंह कुलस्ते बीजेपी के वरिष्ठ नेता हैं, राधा मोहन सिंह और साथ ही भर्तरी महताब का नाम भी लिया जा रहा है। तीनों ही बीजेपी के नेता हैं। वरिष्ठता के आधार पर इनमें से किसी एक को प्रोटेम स्पीकर बनाया जा सकता है। राष्ट्रपति सबसे पहले प्रोटेम स्पीकर को शपथ दिलाएंगी, उसके बाद प्रोटेम स्पीकर लोकसभा के नवनिर्वाचित सदस्य सभी सदस्यों को शपथ दिलाएंगे। स्पीकर का चुनाव होगा 26 तारीख को, उसके बाद प्रोटेम स्पीकर कुर्सी जो है वो हैंड ओवर कर देंगे नए स्पीकर को। तो आज Hot Topic में इतना ही। नमस्कार।